हेलो दोस्तों, मेरा नाम विकास है। तो दोस्तों आज की वीडियो में हम कुछ बहुत ही इंपॉर्टेंट Current Affairs डिस्कस करेंगे फोर्थ वीक ऑफ October के। ये वीडियो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहेगी, तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। तो आइए फ्रेंड्स अपना सेशन स्टार्ट करते हैं, लेकिन उससे पहले आप सभी के लिए कुछ इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन। सो स्टूडेंट्स, हमारी एक एप्लीकेशन है कैरियर्स क्लाउड के नाम से, जो कि आप जाके प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं। फिलहाल ये एप्लीकेशन सिर्फ एंड्रॉयड यूजर्स के लिए अवेलेबल है, तो जल्दी से जाके उसको डाउनलोड करें एंड ओपन करिए। आपको एक पेज दिखेगा यहाँ पर ऐसा, जिसमें आपको लॉगिन करना पड़ेगा अपनी जीमेल आईडी के साथ। Once you have logged in, आपको ऑप्शन मिलेगा, आप माय कोर्सेज में अवेलेबल कोर्सेज में जाके यहाँ पे टिक करिए तो आपको करंट अफेयर्स सेक्शन का कोर्स का मिल जाएगा, जहाँ पे आप जाके कोर्स को चेकआउट कर सकते हैं, परचेज कर सकते हैं। दो ऑप्शन मिलेंगे आपको, एक तो वन ईयर प्लान एंड एक टू ईयर प्लान। दोनों प्लान आप अपने अकॉर्डिंग, अपनी नीड के अकॉर्डिंग वहां पे जाके अवेल कर सकते हैं। हम आपको ऐसा क्या देते हैं कि हम आपका, आपको Current Affairs जो भी प्रोवाइड किया जाएगा आप अफेयर क्लाउड से ही पढ़े। हम ऐसा क्या देते हैं आपको? हम आपको डेली Current Affairs प्रोवाइड करते हैं। ये समझिए PDF मिलेगी आपको daily, both Hindi as well as an English, दोनों लैंग्वेजेस में आपको Current Affairs की PDF प्रोवाइड की जाएगी। इसके साथ साथ आपको याद रखना है कि डेली हम आपका Current Affairs का क्विज भी लेते हैं एप्लीकेशन पे, जो कि बहुत ज़्यादा रिवीजन के लिए हेल्पफुल रहेगा आपके। आपको डेली क्विज मिलेगा दस से पंद्रह क्वेश्चन, बीस क्वेश्चन का, जिससे आप प्रैक्टिस कर सकें। आपने जो आज हमारी वीडियो से देखा या आप अपने वीडियो जो हमने आपको PDF प्रोवाइड की उससे देखा, आपकी रिविजन कितनी अच्छी होगी क्विज से। सिमिलरली हम आपको वीकली बेसिस पे भी यही करते हैं कि उस पूरे वीक की हम आपको हिंदी में एज वेल एज इंग्लिश में PDF प्रोवाइड करेंगे Current Affairs की, जो आपके रिवीजन के लिए, आपके नोट्स के लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहेगी। एंड सेम हम आपको करते हैं मंथ में, तो मतलब देखिए हम आपको डेली सेम चीज़ पढ़ाएंगे, वीक में वो चीज़ पढ़ाएंगे एंड मंथ में आपको फिर से वो चीज़ पढ़ाएंगे, तो आपकी कम से कम तीन बार तो नोट से रिवीजन हो गई, और जो क्विजेज होगी, जो आप वीडियोस देखोगे वो अलग। तो आप एक ही मटेरियल को कम से कम छः सात बार पढ़ेंगे तो आपकी कितनी अच्छी प्रिपरेशन होने वाली है, आपको अंदाज़ा भी नहीं है। फिर इसके अलावा आते हैं जो सबसे इंपॉर्टेंट रहने वाला है, वो है topic wise. Topic wise Current Affairs हम आपको कराते हैं, हम आप वीडियो से आप रिवाइज कर सकते हैं एंड फिर आपको नोट्स मिल जाएंगे PDF से। सिमिलरली हिंदी एंड इंग्लिश में दोनों में PDF प्रोवाइड की जाती हैं। अब टॉपिक क्या-क्या होते हैं, जैसे, जैसे ऐप्स एंड वेब पोर्टल से रिलेटेड कोई नई ऐप लॉन्च की गई, इंपॉर्टेंट डेज उस महीने के कौन-कौन से इंपॉर्टेंट डेज रहे, किसी ने कोई नई बुक लिखी, उनके ऑथर, ऑब्यूटरी से रिलेटेड किसी महान व्यक्ति की मृत्यु हो गई रिसेंटली, फेमस पर्सनैलिटी की। फिर स्पोर्ट्स से रिलेटेड जैसे नीरज चोपड़ा ने अभी जेवलिन थ्रो में गोल्ड मेडल जीता इंडिया के लिए टोक्यो ओलंपिक गेम्स में, तो ये सारी related information science and technology से रिलेटेड, नेशनल अफेयर से रिलेटेड, इंटरनेशनल अफेयर से रिलेटेड, तो ये सभी टॉपिक वाइज हम आपको पीडीएफ्स प्रोवाइड करेंगे अपने कोर्स में, तो ज़रूर से इस कोर्स को चेक करना। इसके साथ साथ बैंकिंग से रिलेटेड भी हम आपको क्वेश्चंस की PDF प्रोवाइड करते हैं जो कि एग्जाम्स में पूछे जाते हैं। तो ओवरऑल देखा जाए तो ये आपके लिए एक बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है जो आपको ग्रैब करनी चाहिए। And I strongly recommend you कि अगर आप एस्पिरेंट हैं तो आप, मैं आपको स्ट्रांगली रिकमेंड करता हूं कि हमारी वेबसाइट एंड एप्लीकेशन को ज़रूर चेक करें। एंड हमारी जो एप्लीकेशन में जो क्विज का सेक्शन है उसको तो आप डेफिनेटली चेक करें, क्योंकि ये आपके लिए रिवीजन पर्पसेस के लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहने वाला है। ऑलराइट, इसके अलावा मैं आपको अभी सीधा 10% का डिस्काउंट प्रोवाइड कराता हूं अपना कोड Vikas10 यूज करके। आपको कुछ नहीं करना, सीधा Vikas10 का कोड यूज करना है एंड आपको सीधा 10% का डिस्काउंट मिलेगा जो भी आपकी वैल्यू होगी कोर्स परचेज करने की हमारी एप्लीकेशन से। तो आप जाके कोर्स हमारी एप्लीकेशन से परचेज कर सकते हैं। ऑलराइट फ्रेंड्स, तो अपना ये सेशन स्टार्ट करते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम अपने सेशन वन लाइनर से स्टार्ट करेंगे कुछ इंपॉर्टेंट नेशनल न्यूज़ के। पहला है कि इंडिया का पहला state government owned wild life DNA testing analysis lab कहां पे इनॉग्रेट की गई? नागपुर में। Goa became the first state to achieve ODF and electricity for each household. Prime minister Narendra Modi ji के द्वारा एक नया मिशन लॉन्च किया गया जिसका नाम था Ayushman Bharat health infrastructure mission. अभी रिसेंटली फैजाबाद रेलवे जंक्शन को चेंज करके उसका नाम अयोध्या कैंट रख दिया गया। किस गवर्नमेंट के द्वारा? यूपी गवर्नमेंट के द्वारा। गुजरात के चीफ मिनिस्टर भूपेंद्र पटेल ने अभी एक गो ग्रीन स्कीम को लॉन्च किया जो प्रोवाइड करेगी subsidised electric vehicles to the workers. India's first radio over internet protocol system for major ports launched in Kolkata. Maharashtra वो पहली इंडियन स्टेट बनी जिसने अपना खुद का ओन जिन्होंने अपना खुद का wild life action plan launch किया 2021 से 2030 के बीच के लिए। अभी रिसेंटली सुप्रीम कोर्ट ने कमेटी सेटअप की to probe probe unauthorised surveillance using the Pegasus in India. Pegasus को जिन्होंने लोगों ने यूज किया था उस पर सर्वेलेंस एक स्टार्ट की, उसकी एक कमेटी सुप्रीम कोर्ट के द्वारा सब बनाई गई जिसको हेड कर रहे हैं RV Raveendran. Election commission of India के द्वारा अभी एक digital mapping of polling booths के लिए एक एप्लीकेशन लॉन्च की गई। उस एप्लीकेशन का क्या नाम रहेगा? Garuda app. I repeat, digital mapping of polling booths के लिए इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया के द्वारा एक एप्लीकेशन लॉन्च की गई जिसका नाम रहेगा गरुड़ा ऐप।
एमएसएमई मिनिस्ट्री के द्वारा संभव एक स्कीम लॉन्च की गई to promote entrepreneurship in India. I repeat, entrepreneurship जो आपके बिजनेस को बढ़ावा देने के लिए कि आप खुद बिजनेसमैन बन सकते हैं, उसको बढ़ावा देने के लिए एमएसएमई मिनिस्ट्री के द्वारा संभव लॉन्च किया गया। पूछा जा सकता है वाइस वर्स फॉर्मेट में कि संभव किसके द्वारा लॉन्च किया गया था? एमएसएमई मिनिस्ट्री के द्वारा। ठीक है, सिविल एविएशन मिनिस्ट्री ने लॉन्च किया Krishi Udan 2.0 to promote agri products transportation by air. Agriculture minister ने इनॉग्रेट किया एप्पल फेस्टिवल, कहां पे? जम्मू एंड कश्मीर में। एप्पल फेस्टिवल किस स्टेट के द्वारा ऑब्जर्व किया जाता है? जम्मू एंड कश्मीर के द्वारा। फिर नेक्स्ट है, इंडिया का लार्जेस्ट एरोमेटिक गार्डन कहां पर इनॉग्रेट किया गया? उत्तराखंड में इनॉग्रेट किया गया। उत्तराखंड में अगर आपको याद हो तो largest open fernery, largest open fernery वहां पे स्टैब्लिश की गई थी, कहां पे? उत्तराखंड में। एंड लार्जेस्ट एरोमेटिक गार्डन कहां पे है? ये भी उत्तराखंड में। तमिलनाडु के द्वारा अभी एक यूनिक एकेडमिक स्कीम लॉन्च की गई जिसका नाम है इलाम थेडी कालवी। पर्यावरण साथी, पर्यावरण साथी ये एक चैटबॉट और एक वेबसाइट लॉन्च की गई किन के द्वारा? दिल्ली गवर्नमेंट के द्वारा। ठीक है, पर्यावरण साथी ये एक website as well as chatbot है, मतलब वेबसाइट के अंदर आपका चैटबॉट रहेगा। Next, state energy efficiency index में किसने टॉप किया? कर्नाटका ने। पब्लिक अफेयर्स इंडेक्स में किसने टॉप किया? केरला ने। दोनों याद रखना। स्टेट एनर्जी एफिशिएंसी इंडेक्स ने टॉप करने वाली स्टेट कर्नाटका और पब्लिक अफेयर्स इंडेक्स में टॉप करने वाली स्टेट आपकी केरला। ये तो थे आपके कुछ नेशनल न्यूज। अब आते हैं हम बात करेंगे कुछ इंटरनेशनल न्यूज के बारे में। सबसे पहले है seventh meeting of BRICS communication ministers 2021 किन के द्वारा चेयर की गई? ये थी देवू सिन्हा चौहान के द्वारा ये ब्रिक्स की कम्युनिकेशन मिनिस्टर्स की मीटिंग चेयर की गई, जो कि सेवेंथ मीटिंग थी। India, UK and Australia plan कर रहे हैं to jointly launch IRIS initiative at COP 26। Invest India को इलेक्ट किया गया as the president of the World Association of Investment Promotion Agencies. Sitharaman virtually attended the sixth annual meeting of Board of Governors of the AIIB. Government of India and Asian Development Bank signed a $4.5 million loan for the Mizoram to support urban mobility. Shavkat Mirziyoyev elected as the president of Uzbekistan for the second term. अभी रिसेंटली एक app skill academy programme launch किया गया है गूगल के द्वारा, किस मिनिस्ट्री के साथ मिलके? तो ministry of information and technology के स्टार्टअप हब के साथ मिलके गूगल ने ऐप स्किल एकेडमी प्रोग्राम को लॉन्च किया। Global climate tech investment trend report, ये एक रिपोर्ट आई जिसमें इंडिया की रैंक रही नाइन्थ और जिसने टॉप किया वो था United States of America. I repeat, global climate tech investment trend में जो कंट्री ने टॉप किया वो तो है यूएसए और इंडिया की रैंक रही ninth.
South Korea inaugurated world's largest hydrogen fuel cell power plant. I repeat, world का largest hydrogen fuel cell power plant किस कंट्री के द्वारा लॉन्च किया गया? वो साउथ कोरिया के द्वारा लॉन्च किया गया। और याद रखना इसमें, मतलब याद क्या रखना, एक अच्छी चीज़ है कि ये जो power hydrogen cell fuel power plant है ना, ये कम से कम ढाई लाख लोगों को, हाउस होल्ड्स, लोग नहीं, ढाई लाख हाउस होल्ड्स को हर साल इलेक्ट्रिसिटी प्रोवाइड कर सकता है। इतना ज़्यादा इसका कैपेसिटी रहेगी। Next, Rajeev Nigam became the, अभी हम बा, बात करेंगे कुछ अवार्ड्स की। Rajeev Nigam became the first Indian to be selected for the Joseph A Cashman award 2022 के लिए। 51 दादा साहेब फाल्के अवार्ड से किसको सम्मानित किया गया? रजनीकांत सर को सम्मानित किया गया। तिस्ती, अ, Tistis Dangarembga became the first black women जिन्होंने peace prize for the German book trade जीता 2021। Tamil film Koozhangal is the first official entry of India to the Oscars 2022। किस कंपनी को अभी recently India green energy award से सम्मानित किया गया 2020 के लिए? वो है टीवीएस मोटर कंपनी। अगर डिफेंस की बात करें तो डीआरडीओ ने सक्सेसफुली टेस्ट किया अभी अभ्यास high speed expendable aerial target को। इंडिया एंड यूनाइटेड किंगडम ने एक maiden tri service exercise Konkan Shakti के नाम से कंडक्ट कराई अभी, ठीक है। इसका याद रखना, जो नेवी का था ट्राई सर्विस मतलब तीनों फोर्स की हो गई, तो जो ये नेवी है, नेवी का भी हुआ था कहाँ पे? अरेबियन सी में। और अभी लैंड पे इनकी एक्सरसाइज होगी मतलब आर्मी की, वो कहाँ पर होगी? उत्तराखंड में। Next, India successfully test fired surface to surface blasting missile Agni 5 को इन्होंने टेस्ट किया। Indigenous Indian coast guard ship Sarthak dedicated to the nation. Sports से रिलेटेड बात करें तो मैक्स वर्स्टैपन ने अभी यूएस ग्रैंड प्रिक्स टाइटल जीता 2021 का। Victor Axelsen and Akane Yamaguchi ने डेनमार्क ओपन जीता 2021 का। अभी आईपीएल में दो नई टीम ऐड हुई हैं, एक तो अहमदाबाद और लखनऊ की। Fabio Quartararo won the MotoGP title 2021 का। ऑलराइट, और अगर हम बात करें नीदरलैंड ऑलराउंडर रेयान टीन डोशेटे, ये इन्होंने रिटायरमेंट ले ली है इंटरनेशनल क्रिकेट से, ये नीदरलैंड से बिलोंग करते हैं। अगर कुछ बुक्स एंड ऑथर्स की बात करें तो रस्किन बॉन्ड की anthology writing for my life release की गई। चिदानंद राजघाटा जी ने एक नई बुक को ऑथर किया जिसका नाम है Kamala Harris phenomenal women. Kamala Harris कौन है? ये पहली वीमेन वाइस प्रेसिडेंट है यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका की। अभी फॉर्मर एजुकेशन मिनिस्टर रमेश पोखरियाल ने एक बुक गिफ्ट की प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को। उस बुक का नाम क्या है? एम्स में एक जंग लड़ते हुए।
तो फ्रेंड्स ये तो थे हमारे कुछ वन लाइनर्स। अब आ जाइए हमारे एमसीक्यू पार्ट पर। ये बहुत हेल्पफुल पार्ट होता है आपके लिए। अगर आप दोनों पार्ट तबीयत से तरीके से देखें और नोट्स बना के चलते रहें तो काफ़ी हेल्पफुल सेशन रहेगा। स्टार्ट करते हैं। Which small finance bank recently launched QR code sound box for payment alerts? एक QR, QR code sound box launch किया गया किस स्मॉल फाइनेंस बैंक के द्वारा? वो है एयू स्मॉल फाइनेंस बैंक। ये अपने टाइप का पहला इनिशिएटिव स्टार्ट किया गया था। एंड याद रखना एयू स्मॉल फाइनेंस बैंक का हेडक्वार्टर कहाँ रहेगा? जयपुर, जयपुर में रहेगा। जयपुर कहाँ पे है? राजस्थान में रहेगा। और अगर इनके एमडी एंड सीईओ की बात करें तो कौन है एमडी एंड सीईओ? वो है mister Sanjay Agarwal. In October dash successfully flight tested the indigenously designed Abhyas that is equipped with dash. October में डीआरडीओ के द्वारा एक इंडिजीनियसली डिजाइंड अभ्यास, जिसको आप एक चीज और याद रखना, हीट के नाम से, एच ई ए टी, ठीक है। हीट क्यों कह रहा हूं मैं? हीट की एक फुल फॉर्म है H E A T. Heat है आपका high speed expendable aerial target, ठीक है। ये अभ्यास से ही रिलेटेड है आपका हीट। इसको सक्सेसफुली टेस्ट फायर किया गया था डीआरडीओ के द्वारा। And this is Abhyas is equipped with inertial navigation system. तो करेक्ट आंसर आपका बन जाता है ऑप्शन 5। नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़िए। इंटरनेशनल स्नो लेपर्ड डे कब ऑब्जर्व किया जाता है? स्नो लेपर्ड का याद रखना, अभी रिसेंटली लद्दाख के द्वारा उनका स्टेट एनिमल डिक्लेयर किया गया है स्नो लेपर्ड, ठीक है। चलिए, इंटर स्नो लेपर्ड कब ऑब्जर्व किया जाता है? फिर 23 अक्टूबर को ऑब्जर्व किया जाता है। अभी रिसेंटली इको सर्किट नाम से 15 थीमेटिक सर्किट्स लॉन्च किए गए थे किस मिनिस्ट्री के द्वारा? मिनिस्ट्री ऑफ टूरिज्म के द्वारा। फिर ये कह रहा है कि ये जो इको सर्किट्स या 15 थीमेटिक सर्किट्स लॉन्च किए मिनिस्ट्री ऑफ टूरिज्म ने, ये किस स्कीम के अंडर इनको लॉन्च किया? तो ये स्वदेश दर्शन स्कीम के अंडर 15 थीमेटिक सर्किट्स को लॉन्च किया या आइडेंटिफाई किया ताकि उन पर डेवलपमेंट की जा सके, उनको और बेहतर बनाया जा सके। Which country recently launched a military communication satellite named Syracuse 4A? Syracuse 4A ये किस कंट्री के द्वारा लॉन्च की गई सैटेलाइट है? तो ये लॉन्च की गई थी फ्रांस के द्वारा। नेक्स्ट सैटेलाइट है हमारी शिजियन 21। शिजियन 21 ये किन के द्वारा लॉन्च की गई? ये चाइना के द्वारा, जैसा नेम सजेस्ट करता है, ये है to test and verify space debris mitigation technologies, China के द्वारा इसको टेस्ट फायर किया गया। Who authored the book Kamala Harris Phenomenal Women? नाम हम जानते ही हैं, कौन है? चिदानंद राजघाटा जी।
नेक्स्ट, नेक्स्ट हम बात करेंगे यूनाइटेड नेशंस डे कब ऑब्जर्व किया जाता है और किस साल में इसको बनाया गया। तो याद रखना नेशनल, अ, यूनाइटेड नेशंस डे आपका दो नाइनटीन फोर्टी फाइव ये आपका सन है जिसमें इसको इस्टेब्लिश किया गया था, और 24 अक्टूबर वो आपकी डेट है जिस दिन इसको इस्टेब्लिश किया गया था, मतलब 24 अक्टूबर 1945 ये बना था। In October the fifteenth edition of Sunburn festival, ये पूछा गया कि जो सनबर्न फेस्टिवल होता है गोवा में वो किस मंथ में होता है हर साल, और इस बार सिर्फ फुल्ली वैक्सीनेटेड पीपल वहां पे अलाउ किए जाएंगे। तो ये सनबर्न फेस्टिवल याद रखना हर साल दिसंबर में होता है गोवा में। नेक्स्ट, इंडिया का पहला green day ahead market launch किया गया which facilitates the trading of renewable energy a day ahead in the market. Next, which country participated with India in the maiden joint tri service exercise Konkan Shakti? हम डिस्कस कर रहे थे कहां पे हुई थी, अरेबियन सी में। नेवी का पार्ट हुआ अरेबियन सी में कोंकण शक्ति का, इंडिया का किसके साथ, यूनाइटेड किंगडम के साथ। और इंडिया का ही यूनाइटेड किंगडम के साथ यूनाइटेड किंगडम कोंकण शक्ति का लैंड पर जो आर्मी का अभ्यास होगा वो कहां पर होगा, उत्तराखंड में होगा। Name the country that recently signed an MOU with the CAG of India. CAG कौन है इंडिया के? गिरीश चंद्र मुर्मू जी। ये इंडिया के comptroller auditor general of India हैं, गिरीश चंद्र, ठीक है, यह इंडिया के सीएजी हैं। एंड इनके साथ अभी एक एमओयू साइन किया किस कंट्री ने, for to strengthen the auditing process in public financing. तो ये किया गया मालदीव के साथ, मालदीव ने सीएजी इंडिया के साथ। नेक्स्ट, वो कौन सा बैंक है जिन्होंने इंडिगो के साथ मिलके एक को ब्रांडेड क्रेडिट कार्ड को लॉन्च किया गया जिसका नाम रखा काशिंग। तो कौन सा बैंक है वो जिन्होंने इंडिगो के साथ मिलके एक को ब्रांडेड क्रेडिट कार्ड को लॉन्च किया, वो है आपका, क्या नाम है बैंक का, कोटक महिंद्रा बैंक। अगर कोटक महिंद्रा बैंक की बात करें तो हेडक्वार्टर कहाँ रहेगा, मुंबई महाराष्ट्र में। एमडी सीईओ कौन है, उदय कोटक, ठीक है। Next, which payment bank recently made a strategic partnership with HDFC Limited to provide home loans to its customers? किस बैंक के साथ? इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक के साथ। हेडक्वार्टर कहाँ रहेगा? न्यू दिल्ली में। इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक का हेडक्वार्टर कहाँ है? न्यू दिल्ली में। एंड इनका इस्टेब्लिशमेंट कब हुआ था इसका? 2018 में। नेक्स्ट, नेक्स्ट कह रहा है कि अभी रिसेंटली टाटा सन्स ने एयर इंडिया को एक्वायर किया इन अ बिड। वो बिड का अमाउंट आपसे पूछा गया कितने अमाउंट को उन्होंने बिड किया ताकि एयर इंडिया को एक्वायर करें। वो 18,000 करोड़ रुपए का उन्होंने बिड लगाया था।
Next, Dash became the fifth most valued company while the top spot was retained by Dash. India की टॉप मोस्ट या फिर सबसे मोस्ट वैल्यूएबल कंपनी कौन सी है? रिलायंस इंडस्ट्रीज। और फिफ्थ नंबर पे अभी जो मोस्ट वैल्यूएड कंपनी बनी है इंडिया की वो है आईसीआईसीआई बैंक। तो करेक्ट ऑप्शन आपका बन जाता है आईसीआईसीआई बैंक फिफ्थ नंबर की लार्जेस्ट है, और जो टॉप मोस्ट इंडिया की सबसे मोस्ट वैल्यूड कंपनी है वो है Reliance Industries Limited. Next, name the movie that was selected as the India's official candidate for 2022 Oscar. 2022 के ऑस्कर्स के लिए इंडिया की जो मूवी सेलेक्ट की गई वो एक तमिल मूवी थी जिसका नाम है Koozhangal. Next, name the world's first instant advice app जो कि लॉन्च की गई union ministry of road transport Nitin Gadkari के द्वारा। इस एडवाइस, इस एप्लीकेशन का आपसे नाम पूछा गया, नाम है consult, C U N S U L T इस एप्लीकेशन का नाम है जो कि लॉन्च की गई ministry of road transport Nitin Gadkari के द्वारा, जो कि इंडिया की या फिर वर्ल्ड की पहली इंस्टेंट एडवाइस एप्लीकेशन रहने वाली है। किस कंट्री के द्वारा होस्ट की गई first United Nation global media and information literacy week 24 से 31 अक्टूबर के बीच में, और उसकी थीम पूछी गई आपसे। तो याद रखना साउथ अफ्रीका के द्वारा ये यूएन की पहली global media and information literacy week observe किया गया 24 से 31 अक्टूबर के बीच में, और जो थीम रहेगी इसकी वो क्या रहेगी? Media and information literacy for the public good. I repeat, media and information literacy for the public good इसकी थीम रहेगी। Next, as per the report 5 years on global climate tech investment trend since the Paris agreement, India की क्या रैंक रही विद एक बिलियन यूएस डॉलर की इन्वेस्टमेंट के साथ, और इसको टॉप किसने किया? तो याद रखो इंडिया की जो रैंक रही वो तो थी आपकी क्या, टॉप करने वाला बना यूएसए, और इंडिया की रैंक रहेगी ninth with an investment of 1 billion US dollar. Option fourth correct है। नेक्स्ट, कौन सी इंश्योरेंस कंपनी ने पार्टनर किया अभी गूगल पे के साथ to ensure users to buy health insurance on Google Pay app? किस बैंक की इंश्योरेंस के द्वारा? एसबीआई जनरल इंश्योरेंस के द्वारा करा गया ये। हेडक्वार्टर कहाँ रहेगा जनरल इंश्योरेंस का? मुंबई महाराष्ट्र में। एमडी एंड सीईओ कौन रहेंगे इनके? Prakash Chandra Kandpal ji. Which one of the following was honored with the first UNESCO ICM 2021 Martial Arts Education Prize? किनको सम्मानित किया गया पहले यूनेस्को आईसीएम 2021 के मार्शल आर्ट्स एजुकेशन प्राइज से? कुंगफू नन्स को सम्मानित किया गया। अगर हम यूनेस्को की बात कर रहे हैं, यूनेस्को का हेडक्वार्टर कहाँ पे रहेगा आप जल्दी बताइए। ये होता है पेरिस, फ्रांस में।
Next, which of the following mobile applications were recently launched by Election Commission of India for digital mapping of polling booths? हम ये अभी वन लाइनर्स में डिस्कस कर चुके हैं। क्या नाम रहेगा एप्लीकेशन का? गरुड़ा, जो कि लॉन्च की गई इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया के द्वारा, किस लिए? For digital mapping of polling booths. Select the anthology that was recently released by famous Indian author Ruskin Bond. Ruskin Bond के द्वारा अभी एक फेमस एंथोलॉजी रिलीज की गई, वो है writing for my life the very best of Ruskin Bond. Next, accession day कब ऑब्जर्व किया जाता है सबसे पहले ये बताओ, एंड ये सेलिब्रेट किया जाता है जम्मू एंड कश्मीर में on dash by that marks the signing of instrument of accession by Hari Singh in 1947। तो ये कब ऑब्जर्व किया जाता है? 26 अक्टूबर को। वो कौन सी पहली इंडियन स्टेट है जिन्होंने अप्रूव किया उनका खुद का own wild life action plan 2021 से 2030 के लिए? तो महाराष्ट्र वो स्टेट बनी। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मार्क करिएगा, ठीक है। फिर अगर सबसे खुशबूदार गार्डन कहां पर है पूछा जाए तो मोस्ट एरोमेटिक गार्डन वो भी उत्तराखंड में है। फिर इसके अलावा उत्तराखंड में एक और आ जाता है लार्जेस्ट ओपन फेनरी। और फिर इसके साथ साथ अगर हम महाराष्ट्र की बात कर रहे हैं तो आपको याद रखने चाहिए दो तीन wild life plant, wild life sanctuary यहाँ की, जैसे सॉरी टाइगर रिजर्व आपको यहाँ के महाराष्ट्र के पता होना चाहिए। जैसे दो टाइगर रिजर्व है यहाँ पे, सह्याद्री पूछा जा सकता है सह्याद्री टाइगर रिजर्व कहाँ पर है, ये आपका वेट महाराष्ट्र का है, दो टाइगर रिजर्व, पहला है सह्याद्री, दूसरा है आपका सह्याद्री टाइगर रिजर्व एंड दूसरा आ जाता है आपका मेलघाट टाइगर रिजर्व, ठीक है। चलो नेक्स्ट पे पढ़िए अगला question. Supreme Court bench instituted a three-member expert panel to investigate the issue of the usage of Pegasus spyware malware in 2019 on Indian citizens. ये भी वन लाइनर में हम डिस्कस कर चुके हैं आपके साथ। Which organization inked a 100 million US loan agreement for the Maharashtra Agri Business Network, जिसको मैग्नेट के नाम से जाना जाता है, टू प्रमोट एग्री बिजनेस। किस बैंक के द्वारा इनको 100 मिलियन यूएस डॉलर का लोन प्रोवाइड किया गया मैग्नेट स्कीम के लिए, जो कि एक महाराष्ट्र एग्री बिजनेस नेटवर्क है, ताकि उनके एग्रीकल्चर बिजनेस को प्रमोट किया जा सके। किस बैंक ने अमाउंट प्रोवाइड किया 100 मिलियन यूएस डॉलर का लोन? एशियन डेवलपमेंट बैंक के द्वारा ये दिया गया, ठीक है। एशियन डेवलपमेंट बैंक का हेडक्वार्टर फिलीपींस में एंड न्यू डेवलपमेंट बैंक का हेडक्वार्टर अगर मैं आपसे पूछूं वो कहां पे है? शंघाई।
Prime minister Narendra Modi ने अभी reconstruction of the seven member advisory economic advisory council to PM, who is the current chairman of EAC PM. Economic advisory council के जो चेयरमैन हैं वो कौन है, आपसे ये पूछा गया सिंपली, वो है Bibek Debroy. Name the person जिनको अपॉइंट किया गया MD and CEO of Jammu and Kashmir bank by RBI. RBI के द्वारा जम्मू एंड कश्मीर बैंक के सीईओ एंड एमडी किनको बनाया गया है, आपसे ये पूछा जा रहा है। क्या नाम है व्यक्ति का? Baldev Prakash. Next, which country build the largest hydrogen fuel cell power plant? किनके द्वारा करा गया? साउथ कोरिया के द्वारा दुनिया का सबसे बड़ा hydrogen fuel cell power plant बनाया गया। प्रेसिडेंट कौन है साउथ कोरिया के? मून जे इन। करेंसी है वॉन एंड इसमें ढाई लाख हाउस होल्ड्स पर ईयर को एनर्जी या इलेक्ट्रिसिटी प्रोवाइड करने की क्षमता है इस हाइड्रोजन सेल पावर प्लांट में, जो कि साउथ कोरिया के द्वारा इस्टेब्लिश करा गया। जिलियन वन ये एक रिमोट सेंसिंग सैटेलाइट है जो कि किस कंट्री के द्वारा लॉन्च की गई है, आपसे ये पूछा जा रहा है। चाइना के द्वारा इसको लॉन्च किया गया है। नेक्स्ट, नेम द फिलेंथ्रोपिस्ट जिन्होंने एक बुक लिखी how to avoid a climate disaster. वो फिलेंथ्रोपिस्ट का नाम है बिल गेट्स। ये को फाउंडर हैं माइक्रोसॉफ्ट के एंड इनके साथ दूसरा को फाउंडर कौन रहेगा, कौन थे? वो थे पॉल एलन। नेक्स्ट, किस स्टेट में टॉप किए, किस स्टेट ने टॉप किया पब्लिक अफेयर्स इंडेक्स में? हम डिस्कस कर चुके हैं ऊपर कि sixth edition of public affairs index में जिस स्टेट ने टॉप किया वो थी केरला। काफी इंपॉर्टेंट, public affairs index mark करके चलिएगा इसको। वो कौन सी इंश्योरेंस कंपनी है जो कि पहली लाइफ इंश्योरर बनी to join the account aggregator framework? कौन सी है वो जिन्होंने अकाउंट एग्रीगेटर फ्रेमवर्क को ज्वाइन किया? वो है Max Life Insurance. Headquarter Gurugram Haryana रहेगा और एमडी है Prashant Tripathi ji. American multinational technology conglomerate Facebook ने अभी अपना, या फिर सिंपल क्वेश्चन है कि फेसबुक ने अपना नाम चेंज करके अभी उसको रीब्रांड कर दिया, क्या रखा है? Meta. Correct option option five. अभी रिसेंटली शक्तिकांत दास आपसे पूछा गया कि शक्तिकांत दास जो कि गवर्नर है आरबीआई के, वो कौन से नंबर के गवर्नर हैं? वो ट्वेंटी फिफ्थ गवर्नर है आरबीआई के। एंड अभी recently accounts committee of the cabinet के द्वारा उनको तीन साल का एक्सटेंशन मिला है। ठीक है, थ्री इयर्स का एक्सटेंशन मिला है किनको? शक्तिकांत दास को, जो कि क्या है, ट्वेंटी फिफ्थ गवर्नर ऑफ आरबीआई है हमारे। तो करेक्ट ऑप्शन हुआ option fourth. Which is the seventh class, seventh Talwar class frigate of the Indian Navy जो कि लॉन्च किया गया एट यात्रा शिपयार्ड रशिया में। I repeat, seventh class, seventh Talwar class frigate Indian Navy का जो अभी लॉन्च किया गया यात्रा, यांत्रा शिपयार्ड रशिया में, क्या नाम है उसका? वो है I N S Tushil.
नेक्स्ट, अभी रिसेंटली फ्रेन विल्सन ने इंटरनेशनल क्रिकेट से रिटायरमेंट ले ली। विच कंट्री उनसे रिप्रेजेंट करती हैं या फिर which country did she represent? She represented England. अगर हम आईसीआईसी, आईसीसी की बात कर रहे हैं तो इनके चेयरमैन कौन है? ग्रेग बार्कले। ठीक है, हेडक्वार्टर कहाँ रहेगा आईसीआईसीआई का? दुबई में। आईसीआई, आईसीसी का, आईसीआईसीआई नहीं, आईसीसी का इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल का हेडक्वार्टर दुबई में। अगर हम दुबई की बात करें तो याद रखना आईपीएल का वेन्यू भी दुबई था एंड टी ट्वेंटी के वर्ल्ड कप का वेन्यू भी दुबई ही है। आईपीएल को जीतने वाला ही Chennai Super Kings and T twenty अभी ऑनगोइंग है तो पता लगेगा किसने जीता। नेक्स्ट, पुनीत राजकुमार। पुनीत राजकुमार एक नोटेड कन्नड़ एक्टर थे जिनका रिसेंटली निधन हो गया है। नेक्स्ट, अभी रिसेंटली उस ऑर्गेनाइजेशन का नाम बताओ जिन्होंने health insurance for India's missing middle report revealing the 30% of the Indian population किसी भी हेल्थ इंश्योरेंस स्कीम के अंडर नहीं आते। किसके द्वारा ये रिलीज किया गया? नीति आयोग के द्वारा। नीति आयोग से पहले ये नीति आयोग बना कब? 1 जनवरी 2015 को। इससे पहले इसको प्लानिंग कमीशन कहते थे। प्लानिंग कमीशन कहते थे। नीति आयोग के चेयरमैन कौन है? जो करंट प्राइम मिनिस्टर होते हैं वो रहेंगे। एंड जो प्लानिंग कमीशन का क्या क्या होता था, जो 5 ईयर प्लान्स लाते थे वो प्लानिंग कमीशन की मदद से ही आते थे, यही रिकमेंड करती थी। नेक्स्ट, किस कंट्री ने अभी पार्टिसिपेट किया along with the Indian air force in the exercise जिसका नाम है ब्लू फ्लैग 2021? तो ब्लू फ्लैग में किन दो कंट्रीज ने पार्टिसिपेट किया? इंडिया ने एंड इसराइल ने। इनकी एयरफोर्स ने इसमें पार्टिसिपेशन शो करा अपना। नेक्स्ट, नेम द बैंक जिसने पार्टनर किया बैंक बाजार डॉट कॉम के साथ to launch a co branded credit card जिसका नाम फिन बूस्टर रखा गया to measure the customers credit worthiness. किस बैंक के द्वारा ये करा गया आपसे पूछा जा रहा है, बताइए कौन सा बैंक है, क्या नाम है बैंक का? येस बैंक बैंक का नाम रहेगा। ठीक है, नेक्स्ट, नेक्स्ट है इंडिया के वो टॉप फिलेंथ्रोपिस्ट कौन है according to the EdelGive Hurun India philanthropy list of 2021। तो इंडिया के सबसे बड़े फिलेंथ्रोपिस्ट रहेंगे अजीम प्रेमजी। अजीम प्रेमजी आपको याद रखना है इंडिया के सबसे बड़े फिलेंथ्रोपिस्ट होते हैं, या मतलब दानी है, ठीक है, सबसे बड़े दानी। तो इन्होंने अभी तक 7913 लास्ट ईयर मतलब 2021 से दो हज़ार, दो हज़ार बीस से 2021 के बीच में अराउंड 9713 करोड़ रुपीस का डोनेशन करा। इसके हिसाब से देखे जाए तो 27 करोड़ रुपए पर डे के हिसाब से इन्होंने डोनेशन करा है अजीम प्रेम जी में। सेकंड नंबर पे आ जाते हैं आपके शिव नादर।
नेक्स्ट, नेक्स्ट कह रहा है as per the green house bulletin of the World Meteorological Organization, global GHG emission touched a new record high emission in 2020 and a country and it will contribute to a 2.7 degree Celsius increase in temperature by 2100 या फिर 2100 तक। Headquarter of World Meteorological Organization कहाँ, आपसे डायरेक्ट ये क्वेश्चन पूछा गया, कहाँ पर है? जिनेवा स्विट्जरलैंड में आपका हेडक्वार्टर रहेगा वर्ल्ड मीटियोरोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन की। अब अगर मैं आपसे पूछूँ आईएमएफ, वर्ल्ड बैंक, यूनेस्को और ADB, New Development Bank, headquarter इन दोनों के कहां पर? वॉशिंगटन डीसी। यूनेस्को का पेरिस में, एशियन डेवलपमेंट बैंक का कहां पर? मनीला फिलीपींस में। न्यू डेवलपमेंट बैंक का हेडक्वार्टर कहां रहेगा? यह है आपका, अम, Shanghai. Next, Isha Ambani was appointed as the Board of Trustees of the National Museum of Asian Arts for a term of 4 years. Where is the National Museum of Asian Arts located? ये National Museum of Asian Arts कहाँ पर लोकेटेड है? वॉशिंगटन डीसी यूएसए में ये लोकेटेड रहेगा। ऑल राइट फ्रेंड्स, तो ये थी आपकी वीडियो शंघाई। तो फ्रेंड्स ये थी हमारी वीडियो। अगर आपको आज हमारी वीडियो से कुछ ना कुछ सीखने को मिला है तो जल्दी से जाइए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और इस वीडियो को लाइक कर दें। और फ्रेंड्स अगर आपको हमारे कंटेंट से रिलेटेड या फिर हमारे कोई ऐप से इशू आ रहा है, कोई भी आप, आपको प्रॉब्लम है, तो आप हमारी जीमेल आईडी जो कि है support at the rate of AffairsCloud.com या फिर हमारा नंबर 9677333862 पर Contact कर सकते हैं एंड हमारी टीम जल्दी से जल्दी आपके इशू को रिजॉल्व करने में आपकी सहायता करेगी। So take care.